हे दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Discord सर्वर के Groovy Bot के लिए परमिशंस कैसे सेटअप कर सकते हैं, जिससे कि केवल आप या फिर जिन लोगों को भी आप सिलेक्ट करते हैं वही लोग उसको कंट्रोल कर पाएँ और बाकी लोग उसको कंट्रोल ना कर पाएँ। तो without wasting any time let's get started. तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने सर्वर सेटिंग्स पे जाना है, उसके बाद आपको रोल्स पे जाना है और यहाँ पे एक नया रोल क्रिएट कर लेना है। आप किसी पुराने रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एक नया रोल बना लेता हूँ। इस नए रोल को आप कुछ भी नाम दे सकते हैं, डीजे दे सकते हैं, म्यूज़िक कंट्रोलर दे सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे म्यूज़िक कंट्रोलर लिख देता हूँ। तो इस रोल में यहाँ पे आपको कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आप अलग से चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, नहीं तो वैसे आपको इसमें कोई भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक नया टेक्स्ट चैनल बना लेना है। आप इसको भी किसी भी नाम से बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे म्यूज़िक ही रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको प्राइवेट चैनल पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आके आपको म्यूज़िक कंट्रोलर वाला जो रोल है या फिर जो भी आपने इस रोल को नाम दिया था उसका जो टॉगल है उसको आपको ऑन कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्रिएट चैनल पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमारा म्यूज़िक चैनल बन चुका है और इसमें खाली वही लोग मैसेज भेज पाएंगे जिन लोग के पास म्यूज़िक कंट्रोलर रोल है या फिर अगर वो एक एडमिन है। तो इसके बाद आपको फिर से अपने सर्वर सेटिंग्स पे जाना है, रोल्स पे जाना है और जो Groovy Bot वाला रोल है उसमें से जो ये एडमिनिस्ट्रेटर लिखा है उसको आपको ऑफ कर देना है। इसके अलावा आपको और नीचे जाना है और यहाँ पे जो read text channels and see voice channels है इसको आपको ऑन कर देना है। आपको सेंड मैसेजेस को ऑन कर देना है और साथ ही ये ऐड रिएक्शंस जो है इसको भी आपको ऑन कर देना है। ये सब चीज़ें ऑन करने के बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपके Discord सर्वर में जितने भी टेक्स्ट चैनल्स हैं सबके सेटिंग्स पे आपको जाना है। उसके बाद परमिशंस पे जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको प्लस पे जाना है और जो ग्रूवी है उसको आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको रीड मैसेजेस जो है उसको ऑफ कर देना है। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। यही सेम चीज़ आपको सभी अपने टेक्स्ट चैनल्स पे करना है। आपको परमिशंस में जाके रोल्स में आपको ग्रूवी सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रीड मैसेजेस को ऑफ कर देना है। तो ये सब आपको अपने सभी टेक्स्ट चैनल्स में करना है म्यूज़िक वाले चैनल को छोड़कर। तो इसके बाद आपको आपके म्यूज़िक टेक्स्ट चैनल में जाना है और यहाँ पे ऑनलाइन में अगर Groovy Bot नहीं आ रहा है तो आपको फिर से इसके भी एडिट चैनल पे जाना है। उसके बाद परमिशंस पे जाना है। उसके बाद इसमें भी ग्रूवी सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो रीड मैसेजेस है इसको आपको टिक कर देना है। उसके बाद आपको सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे Groovy Bot जो है वो आ जाएगा। अब जो है आप जितने भी कमांड्स लिखना चाहते हैं Groovy Bot को कंट्रोल करने के लिए वो आपको इस म्यूज़िक टेक्स्ट चैनल पे ही लिखना है। अगर आप बाकी में लिखेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्ले स्पीचलेस और यहाँ पे मैं एंटर दबाता हूँ तो यहाँ पे कुछ भी प्ले होना स्टार्ट नहीं हुआ है, ना ही कोई ऐसा मैसेज आया कि आपको वॉइस चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। अगर मैं कोई वॉइस चैनल ज्वाइन करके भी यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्ले स्पीचलेस तो भी यहाँ पे कुछ प्ले नहीं हो रहा है। यहाँ पे गेमिंग वाला जो टेक्स्ट चैनल है उसमें भी अगर हम लिखेंगे तो यहाँ पे भी कुछ प्ले नहीं हो रहा है। और वहीं अगर हम इसको म्यूज़िक वाले टेक्स्ट चैनल पे आके लिखें तो यहाँ पे जो है सॉन्ग प्ले होना स्टार्ट हो चुका है। आप बाकी कमांड्स भी यहीं से दे सकते हैं और यहाँ पे अभी सिर्फ एडमिन ही मैसेज भेज सकते हैं। और अब आपको जिन लोगों को भी इसमें एक्सेस देना है, आपको बस उनको क्लिक करके यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके जो भी रोल हमने बनाया था म्यूज़िक कंट्रोलर नाम से, उसको आपको दे देना है। और उसके बाद वो लोग भी उस बॉट को कंट्रोल कर पाएंगे और जिन लोग के पास ये रोल नहीं होगा वो इस बॉट को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching, keep watching Techno Vaibhav.